हेलो स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे और आने वाले प्रीलिम्स की तैयारियों में जुटे होंगे। आ, लगातार ये मैसेजेस आ रहे थे कि current affairs का वेटेज कैसा रहता है CGPSC के प्रीलिम्स के एग्ज़ाम में और current affairs को किस तरह से तैयार किया जाए। कुछ लोग मेरे सोर्सेस को जानने की बात कर रहे थे, तो इन लगातार क्वेश्चंस को देखते हुए मैं ये वीडियो आपको आपके लिए लेकर आया हूँ और जिसमें मैं ये बता सकूँ आपको कि current AFFAIR का वेटेज किस तरह का रहता है, कैसे current AFFAIR पूछने का ट्रेंड चेंज हो गया है और मैंने किन सोर्सेज को फॉलो किया था जिससे मैं current affairs के क्वेश्चन में काफ़ी बेटर परफॉर्म कर पाया था। देखिए, एक कहावत है कि अगर आपको एक पेड़ काटना हो और आपको एक कुल्हाड़ी दे दी जाए पेड़ काटने के लिए और तीन घंटे का समय आपको दे दिया जाए तो आप तत्काल ही पेड़ काटने मत लग जाइए, बल्कि सबसे पहले आप आधे से ज़्यादा वक्त अपने कुल्हाड़ी को तराशने में बिताइए और उसके बाद पेड़ को काटिए। इससे आपका काम जल्दी और बेहतर होगा। मेरे कहने का मतलब ये है कि आप अगर current AFFAIR में बेटर स्कोर करना चाहते हैं तो इस बात का इंतज़ार मत करिए कि एग्ज़ाम के ठीक पहले मार्केट में कुछ किताबें अवेलेबल हो जाएंगी और आप उसको पढ़ के जाके एग्ज़ाम देंगे और आपका current AFFAIR बेहतर हो जाएगा। क्वेश्चंस उसमें से आएंगे, लेकिन हर एक क्वेश्चन उसमें से आएगा ये संभव नहीं है, और वो एक दो क्वेश्चन जो आप सॉल्व नहीं कर पाएंगे वो आपको एग्ज़ाम में पीछे लेकर जाएंगे। तो इस तरह से आप अपनी कुल्हाड़ी को पहले ही तराशिए। कहने का अर्थ ये है कि आपको अगर प्रीलिम्स देना है छत्तीसगढ़ पीएससी 2021 का, जो कि फरवरी में होगा, तो आपको 1 जनवरी 2021 से अपने current AFFAIR को तैयार करना पड़ेगा। बीते प्रश्न पत्रों के ट्रेंड को देखेंगे तो आप ये पाएंगे कि तकरीबन एक वर्ष के पहले तक के प्रश्न पूछे जा रहे हैं। तो इस तरह से आपको एक साल पहले के current AFFAIR के प्रश्नों को लेकर चलना पड़ेगा। और जनरली आप लास्ट की किताबों को देखेंगे तो इतने पहले के क्वेश्चंस लोग नहीं देते हैं। हाल ही में प्रश्नों के पैटर्न को आप देखेंगे तो आप one liner current affair questions के क्वेश्चन पूछने बंद कर दिए गए हैं। अब current affairs के क्वेश्चंस भी ऐसे आ रहे हैं जिसमें एक से ज़्यादा ऑप्शन आपको चूज़ करना है। तो अगर आप इसको डीप नहीं पढ़ेंगे तो current AFFAIR के क्वेश्चन सॉल्व कर पाना भी काफ़ी मुश्किल है। तो सबसे पहले मैं बात करता हूं छत्तीसगढ़ पोर्शन के current affairs की, जिसका वेटेज तकरीबन 10 क्वेश्चन के आसपास तो रहता ही है। और पिछले कुछ प्रश्नों को देखेंगे तो अब current AFFAIR के प्रश्नों का वेटेज बढ़ रहा है और ये बढ़ के 15 से 18 के आसपास पहुंच रहे हैं। तो सबसे पहले तो वो सोर्सेज जिनको मैंने फॉलो किया था जिससे current AFFAIR में मैं बेटर परफॉर्म कर पाया था। तो सबसे पहला source Chhattisgarh Jansampark की अपनी खुद की वेबसाइट, जो कि DPRCG के नाम से है। आप गूगल पे CG के वेबसाइट पर जाइए और यहाँ पे रोज़ाना छत्तीसगढ़ की खबरें अपडेट होती रहती हैं। लेकिन आप आज की खबर आज ही के दिन मत खोजिए। अगर DPR CG का बेहतर तरीके से उपयोग करना है तो इसको हर दिन सुबह इस्तेमाल कीजिए। हर दिन सुबह जब आप इस वेबसाइट को खोलेंगे तो बीते दिन की सभी खबरें आपको मिल जाएंगी और उन सभी खबरों को देखने के बाद आपके current affairs के लायक क्या क्वेश्चन है उसको आप अलग से एक रजिस्टर बना के current AFFAIR की कॉपी में आप उसको नोट डाउन करते चलिए। तो पर डे बेसिस पर जब यह काम आप करते रहेंगे तो आपके current affairs नोट डाउन होते रहेंगे। इसके अलावा अगर आप फेसबुक का ज़्यादा यूज़ करते हैं तो Akashwani Raipur का एक फेसबुक पेज है। Akashwani Raipur हर शाम को दिन भर की खबरें अपडेट करता है अपने पेज पर, हिंदी में भी और छत्तीसगढ़ी में भी। छत्तीसगढ़ में एक ऑडियो भी इसमें अपलोड होती है। तो अगर आप अपना छत्तीसगढ़ कंटेंट भी अच्छा करना चाहते हैं current AFFAIR के साथ साथ, तो इस Akashwani Raipur के बुलेटिन को सुनिए। CURRENT AFFAIR के साथ साथ आपकी छत्तीसगढ़ी भी बेटर होती चली जाएगी। इसके अलावा आपको एक अखबार पर डे पढ़ना ही पढ़ना है। अब वो अखबार कौन सा होगा वो आप देख लीजिए। मैं दो अखबार पढ़ता था, एक पत्रिका और एक दैनिक भास्कर। इन दोनों अखबारों को मिलाकर पढ़ने के बाद जो कंटेंट लगते थे ये DPR CG से मुझे नहीं मिले हैं या Akashwani Raipur के फेसबुक पेज से नहीं मिले हैं, तो छत्तीसगढ़ के उन कंटेंट को पेपर से निकालकर मैं अपने नोटबुक में नोट कर लेता था। और ये तीन लगातार जब मैंने एक साल तक किया था तो मेरे पास बहुत अच्छा CURRENT AFFAIR का मटेरियल तैयार हो गया था। इसके बाद जब एग्ज़ाम आया तो एग्ज़ाम के ठीक समय पहले कुछ मैगजीन्स भी मार्केट में आ गई थीं। मैंने उनको भी फॉलो किया ये देखने के लिए कि कहीं कुछ ऐसा तो नहीं है जो मुझसे इन बीते एक वर्षों में नोट डाउन करने के बाद भी मिस हो गया था। तो मैंने सृजन एकेडमी की CURRENT AFFAIR की बुक भी ली थी, इसलिए क्योंकि सृजन एकेडमी की बुक में जो CURRENT AFFAIR के क्वेश्चन होते हैं वो वैसे ही पैटर्न पर होते हैं जैसे कि एग्जाम में पूछा जाता है, एक क्वेश्चन और उसके चार ऑप्शन। तो इस तरह से प्रश्नों को सॉल्व करने में आसानी हुई। दूसरा, मैंने बीके नया की CURRENT AFFAIR की बुक फॉलो की थी और तीसरा मैंने प्रतियोगिता सारांश भी ली थी जो कि टुटेजा एकेडमी की किताब है। इन तीनों किताबों को मैंने एक नज़र में देखा था। चूँकि पुराने के CURRENT AFFAIR के क्वेश्चन मेरे तैयार थे, इसलिए पहली ही बार की रीडिंग में मुझे ये समझ में आ गया कि इन किताबों में क्या नया है जो मेरे CURRENT AFFAIR की नोट्स में नहीं है। तो मैंने इन किताबों से वो पोर्शन जो मेरे अपने CURRENT AFFAIR के नोट्स में नहीं थे, मैंने अपने नोटबुक में उतार लिए और इन तीनों किताबों को साइड कर दिया। इस तरह से एग्ज़ाम के तकरीबन 20 से 22 दिन पहले CURRENT AFFAIR का एक कंसाइज नोट्स बन चुका था और मैंने सिर्फ 31 जनवरी 2020 तक के CURRENT AFFAIR पढ़े थे। इसके बाद एग्ज़ाम चूँकि फरवरी के सेकेंड वीक में होता है तो लास्ट के 15 दिन के CURRENT AFFAIR पढ़ने की ज़रूरत नहीं थी। तो इस तरह से आप भी अपनी STRATEGY बनाकर इसको फॉलो कर सकते हैं। आप अपने सोर्सेज को चेंज कर सकते हैं, लेकिन जो विश्वसनीय सोर्स हैं जैसे कि DPRCG की वेबसाइट, Akashwani Raipur का फेसबुक पेज और अखबार, ये तीन अगर आप लगातार फॉलो करते रहेंगे तो आपका छत्तीसगढ़ का जो कंटेंट है CURRENT AFFAIR का वो बहुत बेहतर तैयार हो पाएगा।
चूँकि देखिए कई सारे खेल इवेंट्स होते रहते हैं छत्तीसगढ़ में जो कि मैगजीन लास्ट में आती हैं तो उसमें स्थान नहीं मिल पाता है। तो इस तरह से जब आप शुरू से ही बनाते चलेंगे तो आपका कंटेंट तैयार हो जाएगा। जैसे कि 2020 के पीएससी प्रीलिम्स में ही क्वेश्चन पूछा था कबड्डी के खेल को लेकर कौन-कौन से खिलाड़ी, बहुत सारे लोग इस क्वेश्चन को नहीं कर पाए थे, लेकिन अगर आपने D P R C G web portal follow किया होता तो आपको इस क्वेश्चन का आंसर पता होता। अब हम आते हैं CRURRENT AFFAIR के राष्ट्रीय वाले पोर्शन पे, नेशनल वाले पोर्शन पे। छत्तीसगढ़ का CRURRENT AFFAIR तो फिर भी तैयार हो जाता है, लेकिन नेशनल पोर्शन वाला CRURRENT AFFAIR तैयार करने में एस्पिरेंट्स को बहुत परेशानी होती है। तो इसके लिए सबसे पहले तो आप एक अखबार रेगुलर फॉलो कीजिए, क्योंकि अखबारों में नेशनल जो मुद्दे होते हैं वो लगातार छपते रहते हैं। भारत में कहाँ कौन सी योजना शुरू हुई, कब शुरू हुई, इसके बारे में डिटेल अखबार में रहता ही है। तो आप इस तरह से उस अखबार को पढ़िए जो भी अखबार आप पसंद करते हैं, और जो कुछ भी आपको लगता है कि ये आपके लिए बेहतर CRURRENT AFFAIR क्वेश्चन हो सकता है, तो आप एक अलग से नेशनल CRURRENT AFFAIR का नोटबुक बनाइए और उसमें उस पोर्शन को नोट कर लीजिए। इसके अलावा मैं स्टडी आईक्यू पर डॉक्टर गौरव गर्ग का CRURRENT AFFAIR फॉलो करता था। डॉक्टर गौरव गर्ग के CRURRENT AFFAIRS डेली अपलोड होते हैं और बहुत ही अच्छे होते हैं। आप भी चाहें तो स्टडी आईक्यू के को फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा दृष्टि आईएएस भी काफ़ी अच्छे CRURRENT AFFAIRS अपलोड करता है, आप उसको भी देख सकते हैं। इन यूट्यूब चैनल्स को फॉलो करने से एक चीज़ अच्छी ये होती है कि आप मेंस के लिहाज से भी अपने CRURRENT AFFAIRS को तैयार कहते रहते हैं, क्योंकि इसमें एनालिटिकल चीज़ें रहती हैं और एक इंटरनेशनल रिलेशन भी आपका तैयार होता जाता है, क्योंकि चीज़ों का एक अलग परसेप्शन रखने की आपकी क्षमता भी डेवलप होती जाती है। मैंने मंथली करंट मैगजीन कोई भी फॉलो नहीं करी थी। मैंने शुरुआत में एक दो मंथली करंट मैगजीन्स को खरीदा, लेकिन मैं उसको पढ़ नहीं पाया, क्योंकि छत्तीसगढ़ के लिहाज से पिछले प्रश्न पत्रों को देखते हुए एक चीज़ ऑब्जर्व कर लिया था मैंने कि छत्तीसगढ़ के CRURRENT AFFAIRS बहुत ज़्यादा डीप नहीं जाते हैं। तो उस लिहाज से जितने कम सोर्सेज आपके होंगे उतनी ही ज़्यादा अच्छी आपकी तैयारी होगी। तो एक ये आपका पोर्शन हो गया न्यूज़पेपर का, दूसरा एक आपका हो गया स्टडी आईक्यू का, और लास्ट में फिर से वही मैगजीन्स आ जाती हैं मार्केट में, इसमें राष्ट्रीय समसामयिक की चीज़ों का भी समावेश रहता है। तो उसको लेकर आप अपने नोटबुक में ऐड कर लीजिए कि कौन से वो पोर्शन है जो आपसे छूट गए हैं। लेकिन फिर मैं आपसे कहूँगा, असिस्टेंट डायरेक्टर जनसंपर्क का जब मैंने एग्ज़ाम दिया था, उसी के साथ असिस्टेंट रजिस्ट्रार का भी एग्ज़ाम था, डिप्टी रजिस्ट्रार का भी एग्ज़ाम था, उसमें जो CRURRENT AFFAIR के क्वेश्चंस का लेवल था वो बहुत ही ज़्यादा हाई था। लेकिन CRURRENT AFFAIR को बेटर तरीके से नोटबुक बनाकर उसको बार-बार रिवीजन करने की वजह से मुझे लगता है कि मेरे रैंक वन आने के पीछे मेरे CRURRENT AFFAIRS का काफ़ी अहम योगदान है। तो इस तरह से आप प्लान्ड वे में जब अपने CRURRENT AFFAIRS को शुरू से ही लेकर चलेंगे तो आपका CRURRENT AFFAIR बहुत बेटर हो जाएगा।
और आपके अपने current affairs में से आपको खुद ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस बनाने हैं ताकि वो चीज़ें आपको अच्छी तरीके से याद रहें। सिर्फ बार-बार पढ़ने से ही वो चीज़ें याद नहीं आती हैं, वो आपको मेमोराइज भी करना पड़ेगा। मैं एक चीज़ ये करता था कि कोई क्वेश्चन मुझे बहुत अच्छा लगता था तो मैं खुद से उस क्वेश्चन को ऑब्जेक्टिव का रूप दे देता था और एक बार जब मैं 10 से 12 एडजेक्टिव बना लेता था तो हफ्ते में एक बार उसको सॉल्व ज़रूर करता था ताकि मुझे ये पता रहे कि मैं उन चीज़ों को याद कर पाया हूँ या नहीं। और इस तरह से मल्टीपल टाइम जब ये चीज़ होता है तो एग्ज़ाम में आप अपने क्वेश्चंस को बहुत आसान तरीके से सॉल्व कर ले जाते हैं। तो देखिए, अगर हम छत्तीसगढ़ के दूसरे पोर्शन की, छत्तीसगढ़ पीएससी के दूसरे पोर्शन की बात करें जो कि Current AFFAIR का है, तो उसमें भी Current AFFAIR का वेटेज 50 में से 10 से 15 क्वेश्चंस का है। दोनों पोर्शन आप मिला लेंगे तो 25 से 30 क्वेश्चन ऐसे हैं जो सिर्फ Current AFFAIR बेस्ड होते हैं। तो इस तरह से आप 30 क्वेश्चन अगर सॉल्व कर ले जाते हैं तो आपको बहुत सारा ऐसा स्टैटिक पोर्शन जो आप सॉल्व नहीं कर पाते हैं तो भी पीछे पलट के देखने की ज़रूरत नहीं होगी, क्योंकि आप कहीं बेहतर पोजीशन में होंगे। पिछले कुछ एग्जाम्स को देख लीजिए, आपके सिलेक्शन के पीछे Current AFFAIR का बहुत अहम योगदान होगा। अगर Current AFFAIR आप बेटर तैयार कर पा रहे हैं तो ही आप इस रेस में शामिल हो सकते हैं। देखिए, मेरा ये मानना है कि पढ़ हर कोई रहा है, लेकिन कुछ लोग सेलेक्ट हो रहे हैं और कुछ लोग सेलेक्ट नहीं हो रहे हैं। तो सेलेक्ट होने और सेलेक्ट न होने के बीच की एक जो दीवार है वो दीवार है प्रैक्टिस की। तो जिस तरह से आप अपने खुद के नोट्स बना रहे हैं, ऑथेंटिक सोर्सेज को फॉलो कर रहे हैं और उन प्रश्नों को बार-बार प्रैक्टिस करके सॉल्व कर रहे हैं, वही प्रैक्टिस आपको इस रेस में बना कर रख रही है। हर बार CGPSC के लिए तकरीबन 1.5 लाख फॉर्म भराते हैं, लेकिन पोस्ट के अकॉर्डिंग 15 गुना लोग ही मेंस में बैठते हैं और लास्ट में फिर 3 गुना लोग इंटरव्यू के लिए सेलेक्ट होते हैं। तो सक्सेस रेशियो बहुत कम है। मैं ये मानता हूँ कि अगर आप एक प्लान्ड वे में चलेंगे, किसी भी एग्ज़ाम देने से पहले आप अपने हथियार तो को तैयार करेंगे, जैसे कि पेड़ काटने के पहले आप कुल्हाड़ी को तैयार कर रहे थे, तो आपकी तैयारी बेहतर होगी और आप अच्छे से प्रश्नों को सॉल्व कर पाएंगे। तो मैंने Current AFFAIR के लिए इन ऑथेंटिक सोर्सेज को फॉलो किया था। आप चाहें तो आप भी इनको फॉलो कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि हर किसी के लिए कारगर हो, लेकिन फिर भी आपको कारगर लगे तो आप इसे फॉलो ज़रूर करिए। तो DPRCG की वेबसाइट, Akashwani Raipur का फेसबुक पेज, इसके अलावा एक दो Current AFFAIRS के यूट्यूब चैनल जो आप पसंद करते हो। एक न्यूज़पेपर तो आपको डेली पढ़ना ही है, अगर आप हिंदी माध्यम के हैं तो हिंदी न्यूज़पेपर, अगर आप इंग्लिश मीडियम के हैं तो इंग्लिश न्यूज़पेपर। इसके अलावा लास्ट में एग्जाम के ठीक पहले जो मैगजीन्स आ जाती हैं मार्केट में, उसमें एक या दो आप चूज़ कर लीजिए और पुराने नोट्स जो आपने बनाए हैं उन नोट्स को इन मैगजीन के थ्रू अपडेट कर लीजिए, ताकि जो क्वेश्चंस नए मिलें वो आपके नोट्स में आ जाएं और आप उसे रिकॉग्नाइज कर पाएँ। तो इस तरह से आप Current AFFAIR में बेटर स्कोर कर पाएंगे। देखिए, चाहे कोई भी एग्ज़ाम हो, व्यापम हो, CGPSC हो या फिर अभी एसआई की भर्ती होने वाली है वो हो, उसमें भी Current AFFAIR का वेटेज तकरीबन 15 से 20% का है। तो Current AFFAIR एक वो रास्ता है जो आपको सिलेक्शन लिस्ट में काफ़ी आगे लेकर जा सकता है।
तो उम्मीद करता हूँ ये strategy आपको पसंद आई होगी। CURRENT AFFAIR को वेटेज को ध्यान में रखते हुए आप CURRENT AFFAIR पर फोकस करिए और एक निश्चित सिलेक्शन पाइए। उम्मीद करता हूं आप इस तरह से अपनी तैयारी करेंगे और जो आपका लक्ष्य है उस दिशा में और आगे बढ़ेंगे। फिर मिलूंगा एक नई strategy और एक नई वीडियो के साथ। Thank you.